हेलो।
आपने देखा, आपने जो पिछली बार अपना वोट दिया Congress पार्टी को ही दिया, हमने उनको खड़ा किया था प्रत्याशी बनाकर, लेकिन इस माइक की तरह टिकाऊ नहीं थे, दल बदल दी, विश्वासघात कर दिया, आपके साथ भी विश्वासघात किया। सबसे बड़ा विश्वासघात तो आपके साथ किया कि पांच सालों में विकास नहीं किया। अभी मैं गाड़ी में आ रही थी, किशोरी भैया मुझे बता रहे थे कि पूरी योजना चल रही है उनके लोगों की कि कुछ मतलब लालच बांटने की जनता में, कि महिलाओं के लिए पायल बांटे जा रहे हैं, चूड़ियां बांटी जा रही हैं। ले लीजिए अगर लेनी है तो, लेकिन वोट दिमाग से लगाइए, वोट पूरे विवेक से, पूरे अनुभव से लगाइए, ठीक है? किसी की लालच में मत आइए, क्योंकि आप अगर इस बार फिर से गलती अगर हो जाए और ये फिर से विधायक बन जाए तो वही होगा जो पांच सालों में हुआ है कि जहां जहां जमीन के कब्जे के मामले हैं सब उन्हीं के परिवार के नाम आ रहे हैं, उसमें सबको प्रताड़ित करके रखा है। और ये आप नहीं चाहते, और मैं समझती हूँ कि हमारी भी गलती रही कि उनको प्रत्याशी बनाया, और इस तरह की गलती हमसे भी नहीं होनी चाहिए थी। लेकिन क्या करें, आपके साथ भी विश्वासघात हुआ, हमारे साथ भी विश्वासघात हुआ। लेकिन अब जो जरूरी बात मैं करना चाह रही थी कि देखिए चुनाव आ गया है, अब देश के प्रधानमंत्री, गृह मंत्री से लेकर बड़े बड़े मंत्री, बड़े बड़े सांसद सब यहाँ आके प्रचार कर रहे हैं। आपको, आप जनता है, आप में बहुत विवेक है, आप जानते हैं कि पिछले पांच सालों में आपकी परिस्थिति क्या रही है। केंद्र में भाजपा की सरकार है, प्रदेश में भाजपा की सरकार है। बगल वाले अमेठी को आपने देखा, अब जो बुजुर्ग हैं यहाँ वो जानते होंगे, जब Congress की सरकार केंद्र में भी थी और जब मेरे पिताजी सांसद थे और प्रदेश में भी Congress की सरकार थी, तो अमेठी का विकास इस तेजी से हुआ कि पूरे पूरा देश देखता था कि अमेठी वाले देखो इनके यहाँ कितना विकास हुआ, तमाम फैक्ट्रियां आई वहाँ, सड़कें बनी, सब विकास हुआ। क्यों? क्योंकि वहां भी हमारी सरकार थी, प्रदेश में भी हमारी सरकार थी और पिताजी प्रधानमंत्री थे। ठीक है, अब यहाँ क्या है, भाजपा की प्रदेश सरकार है, भाजपा की केंद्र सरकार है, और विकास कुछ नहीं हुआ। जहां जहां जाती हूँ पूरे प्रदेश में, पहले तो मैं सिर्फ रायबरेली अमेठी की प्रभारी थी, अब पूरे उत्तर प्रदेश की प्रभारी बनी हूँ। जो सीखा है आपसे सीखा है, ये मेरे साथी खड़े हैं। जहां जहां मैं जाती हूँ क्या पता चलता है, महंगाई हद से ज्यादा बढ़ गई है, कोई संभाल ही नहीं पा रहा है। पेट्रोल डीजल के दाम इतना बढ़ गए हैं, गैस सिलेंडर एक हजार रुपए का मिल रहा है, सरसों का तेल दो सौ रुपए की मिल रही है, सब्जी सब कुछ महंगी महंगा हो गया। फिर किसानों की कितनी समस्याएं हैं। मैं ललितपुर तक गई, वहां पे इतनी बड़ी समस्या है खाद वितरण की कि खाद की लाइन में खड़े खड़े किसानों की मृत्यु हो रही है। मैं उनके परिवार में गई, उनके परिवार वालों से बात की, मैंने कहा लेकिन दो तीन दिनों से लाइन में खड़े थे, कुछ खाया पिया नहीं। कहे नहीं, बहुत दिनों बाद बारिश आई थी, सोचा कि फसल उग जाएगी, जल्दी से जाके खाद लेते हैं, अगर लाइन से हट जाए तो हो सकता है मिलेगी नहीं, तो लाइन से नहीं हटे, वहीं पे उनका उनकी मृत्यु हो गई। तो ना आपको खाद मिल रहा है समय पे, खाद के जो सरकारी वितरण है तकरीबन सारे केंद्र हैं वो तकरीबन सारे बंद हैं और जो प्राइवेट वाले खुले हैं। किसान के कानून ला रहे थे ये लोग, उनको काले कानून क्यों कहा जा रहा था? क्योंकि वो जो कानून थे उनके जरिए जो मेहनत किसान करता, आपकी मेहनत, आपकी सारी दिन रात आप मेहनत करें, आपकी कमाई, लेकिन आपको नहीं मिलने वाली थी, वो बड़े बड़े उद्योगपतियों को मिलने वाली थी। इसीलिए किसानों ने उन कानूनों का विरोध किया। अब आप देखिए पूरी रात आपको जाग के रहना पड़ता है क्योंकि आवारा पशु आपके खेत चर रहा है। इतनी बड़ी समस्या हो गई है। मैं पिछले चुनाव में उन्नीस में आई थी यहाँ, मुझे याद है सबने मुझे बताया कि सबसे बड़ी समस्या दीदी यही है, छुट्टा जानवर। और दिन रात हम खेती में बैठते हैं और छुट्टे जानवर से खेत को बचाने की कोशिश करते हैं, कोई हमारी सुनवाई नहीं है। चार साल बीत गए हैं, तीन साल बीत गए हैं, अभी भी कोई सुनवाई नहीं है और वो समस्या बढ़ती चली जा रही है। तो आपको ना फसल का दाम मिल रहा है, गेहूं का दाम नहीं मिलता, धान का नहीं मिलता, वहां गन्ना का गन्ने का नहीं मिलता पश्चिम यूपी में, तो ना आपको दाम मिल रहा है सही अपने फसल का, ना आपको खाद मिल रही है, ना आपको सरकार किसी तरह से समर्थन कर रही है, सपोर्ट कर रही है। महंगाई इतनी बढ़ गई है, जो छोटे दुकानदार हैं, ठेले कुमचे वाले हैं, जो छोटे छोटे बिजनेस चलाते हैं, जैसे मुझे दिख रहा है वहां पे इतनी सारी हैं दुकानें, आपकी क्या परिस्थिति है? पहले आप पे जी एस टी डाला, नोटबंदी की, लॉकडाउन आया, कोई मतलब समस्याएं ही समस्या, लेकिन कोई समर्थन नहीं, किसी ने मदद नहीं की। ऐसे दुकानदार, ऐसे जो छोटे बिजनेस है वो तो सब बंद होकर होने के कगार पे हैं। तो परिस्थितियां ये हैं, किसान परेशान है, नौजवान बेरोजगार पड़ा हुआ है, तमाम परीक्षाएं होती है, नियुक्तियां नहीं होती, परीक्षा रद्द हो जाती है, परीक्षा दे दी उसके बाद कोई नया रूल निकल जाता है कि अरे भैया पचास का ब्लॉक कट ऑफ नहीं था, वो पचपन का हो गया, फिर से दे दो। और तमाम नौजवान बेरोजगार पड़े हैं। सरकार में बारह लाख खाली पद पड़े हैं पांच सालों से। योगी जी कहते हैं कि रोजगार देंगे, कब देंगे? पांच सालों में तो दिए नहीं। जो परीक्षाएं दे रहा है वो बैठा है, वो इंतजार कर रहा है, पद खाली पड़े हैं, रोजगार आप बना नहीं रहे, रोजगार घट रहे हैं उल्टा देश में। सारी नीतियां किस लिए बन रही हैं? अमीरों के लिए। प्रधानमंत्री जी के दो तीन बड़े उद्योगपति मित्र हैं। अगर आप पिछले पांच सालों में, सात सालों में देखें कि क्या हुआ है, तकरीबन जितने भी रोजगार बनाने वाली जो संस्थाएं थी, जैसे बी एच ई एल, बड़े बड़े पी एस यू थे जहां से रोजगार मिलते थे, रेलवेज वगैरह, तकरीबन सारे के सारे इन दो उद्योगपतियों को बेच डाले। देश के सारे बंदरगाह बेच दिए, देश के सारे हवाई अड्डे बेच दिए, सब कुछ इन्हीं लोगों को दे दिया। पूरे देश की संपत्ति इन बड़े अमीरों को दी है। जो किसान कानून थे वो भी उन्हीं के लिए बने। पूरे देश के गन्ना किसानों का बकाया जानते हैं कितना है? चौदह हजार करोड़। ठीक है, अब आप सोचिए, प्रधानमंत्री जी ने एक अपने लिए हवाई जहाज खरीदा, एक हवाई जहाज जिसमें सिर्फ प्रधानमंत्री जी घूमते हैं और कोई नहीं घूमता, आठ हजार करोड़ का एक। फिर एक और खरीदा, सोलह हजार करोड़ के दो हवाई जहाज में घूमते हैं वो, और चौदह हजार करोड़ का जो गन्ना का बकाया वो आज तक उन्होंने नहीं दिलवाया। बड़े बड़े उद्योगपति हैं, उनके लोन माफ हो गए। किसान कर्ज में डूब रहा है, आप उनके लोन माफ नहीं कर रहे, उनका कर्ज माफ नहीं कर रहे। बिजली की बिल बढ़ी जा रही है, आप तो जानते ही हैं, बिजली आप चलाएं ना चलाएं बिल तो आएगा जरूर। कोरोना में, लॉकडाउन में जब दुकानदारों की कोई बिक्री नहीं हो रही थी, कोई खरीदने नहीं आ रहा था, सब बंद था, बेचारे बिल भर रहे थे, कोई राहत मिली? कोई राहत नहीं मिली। तो अब ये है आपकी परिस्थिति, मुझे बताने की जरूरत नहीं है, आप मेरे से अच्छी तरह जानते हैं, आप जी रहे हैं, रोज सुबह उठते हैं, रोजी रोटी कमाने की कोशिश करते हैं और रोज समस्या पे समस्या आपके सर पर लादी जाती है। ऊपर से क्या होता है, सारे नेता आते हैं भाजपा के, बोलते हैं कि हमने ये किया वो किया, बड़े बड़े विज्ञापन, विज्ञापनों में मोदी जी ने उस दिन कहा, कुछ दिनों पहले कहा कि Uttar Pradesh में हमने हजारों लखपति बनाए हैं। मैं तो पूरा Uttar Pradesh घूमा ही, लखपति ढूंढ ढूंढ के थक गई, कोई लखपति नहीं दिखा मुझे, तो बेरोजगार ही दिखे, नौजवान दिखे, जहां जहां गई सब बेरोजगार।
अब ये कह रहे हैं लखपति बनाए, ये कह रहे हैं हमने किसानों के लिए भगवान जाने क्या किया, यहाँ किसान अपनी रोजी रोटी नहीं कमा पा रहा है। अच्छा, विज्ञापनों पे उनने अच्छा खासा खर्चा है, हजारों करोड़ रुपए। ये जो बड़े वाले विज्ञापन देखते हैं ना आप सड़कों पे, ये लाखों रुपए के होते हैं। तो खर्चा इतना हो रहा है मीडिया पर, विज्ञापनों पर, अपने उद्योगपति मित्रों को खुश करने के लिए, लेकिन जो गरीब है इस देश का, जो गरीब है यूपी का, उसके लिए कुछ नहीं हो रहा। सच्चाई ये है कि जो सरकार चल रही है आज आपके प्रदेश में, वो सिर्फ अमीरों की सरकार है। आपके पास सत्ता है तो आप किसानों को, छह किसानों को कुचल डालें अपनी जीप के नीचे, एफ I R भी दर्ज नहीं होगा जब तक दूसरी पार्टी आंदोलन नहीं करे। जब किसानों को कुचला गया लखीमपुर खीरी में, इस सरकार ने कुचलने वाले को बचाया, एफ I R दर्ज नहीं कर रहे थे, पुलिस गायब थी। जब मैं जाना चाह रही थी उन परिवारों से मिलने, जब दूसरे विपक्ष के नेता जाना चाह रहे थे, तब इतनी पुलिस लगा दी कि मानो पता नहीं क्या होने वाला है, कौन कोई डाका डालने वाला है। सब जगह पुलिस ही पुलिस रोकने के लिए। लेकिन जब अत्याचार हो रहा है तो पुलिस नहीं, पुलिस उनको मदद कर रही है अपराधियों को। आज वो रिहा हो गया, वो लड़का मंत्री का बेटा है, और प्रधानमंत्री मोदी जी, योगी जी जो बहुत अपनी नैतिकता दिखाते हैं, वो तो उनके साथ मंच पे खड़े हैं, उनकी जमानत करवाई है, उन्हें रिहा करवाया है। तो ये परिस्थितियां आपके सामने, ये परिस्थितियां आप जी रहे हैं। अब अगर आपको बदलाव लाना है तो कैसे करोगे? अगर ये राजनीति चलती रही आपके प्रदेश में तो मैं दावे के साथ कह सकती हूँ कोई विकास नहीं होने वाला, क्योंकि हर पांच साल नेता आएगा आपके सामने, वो जानता है, वो जानता है कि वो धर्म के आधार पर, जाति के आधार पर, सांप्रदायिकता के आधार पर आपके जज्बातों को उभारेगा। जानता है, सब अच्छी तरह जानते हैं। और जिस नेता को ये मालूम है कि पांच साल बाद आपके सामने आकर धर्म की बात करके वोट ले लेगा, तो वो काम क्यों करेगा जी? जो आपको आपके लिए काम करना चाहिए, जो सड़कें बनानी चाहिए, पानी की सुविधा होनी चाहिए, सेहत की सुविधा होनी चाहिए, शिक्षा की सुविधा होनी चाहिए, रोजगार बनने चाहिए, छोटे दुकानदारों को मजबूत करना चाहिए, जो बड़ी बड़ी संस्थाएं उनमें रोजगार बनाने चाहिए, ये सब काम क्यों करेंगे? उनको तो मालूम है पांच साल में आएंगे, बोलेंगे आपके धर्म के नाम पर बड़ी बड़ी बातें करेंगे, आपको असुरक्षित महसूस करा देंगे और आप वोट मिल जाए। तो काम कराना आपकी जिम्मेदारी है।
अगर नेता ये जान जाए कि बगैर काम किए फिर से वो किसी और मुद्दे पर वो आगे आकर वोट ले सकता है, तो कभी काम नहीं करेगा। आपको अनुभव है, यहाँ इंदिरा जी सांसद थी, मेरी माता जी सांसद थी, उनके समय में बहुत काम हुआ। जो जो प्रोजेक्ट उन्होंने खोलने की कोशिश की, जैसे सरकार जा रही थी भाजपा सरकार ने सारे रोक दिए। एम्स का अस्पताल बन रहा था, सबसे पहले तो वही रोका उन्होंने, और फिर कोरोना का संकट आया, आपने देखा क्या हुआ, कितने लोग बीमार पड़े। तो ये लोग अपनी राजनीति इसलिए बनाते हैं ताकि किसी भी हालत में सत्ता में रहे, बस यही मकसद है। कुछ भी करें, पैसा फेंके, उद्योगपतियों को अब मजबूत करें, गरीबों को नकार दें, लेकिन किसी भी हालत में सत्ता में रहना है, बस यही उनका मकसद है। तो आपका मकसद होना चाहिए कि जो भी नेता हो, मैं अपने बारे में भी कह रही हूँ, मेरे बारे में भी, पंजाबी सिंह जी के बारे में भी, आपने एक बार जिताया ना, अगर काम करके नहीं दिखाया तो दूसरी बार मत जिताओ। जो आपके आज विधायक हैं, हमारे ही प्रत्याशी थे, ठीक है, बगावत कर गए, विश्वासघात कर गए, ठीक है, काम नहीं किया उन्होंने, काम नहीं किया, उनको सबक सिखाओ, उनको समझाओ कि उनकी उनका धर्म, सबसे बड़ा धर्म नेता का क्या होता है, सेवा होता है। सारे धर्म यही कहते हैं, हिंदू धर्म कहता है, मुसलमान धर्म कहता है, बौद्ध धर्म कहता है, सिख धर्म कहता है, कोई ऐसा धर्म नहीं है जो नहीं कहता कि इंसान का सबसे बड़ा धर्म क्या है, सेवा। और नेताओं का तो उससे भी बड़ा। तो इन नेताओं को, सब राजनीतिक दलों को ये आप याद दिलाइए। कैसे याद दिलाएंगे? अपने वोट द्वारा। ये वोट मुफ्त में मत दो, जो पायल दे रहा है आपको वोट खरीदने के लिए, उसको मत दो, खुद पहन ले। आप अपने पैरों पे खड़ा होना सीखो। कैसे? आप मांगो, सरकार से मांगो, नेता से मांगो, जवाब नहीं मांगो। क्या करने जा रहे हो? जैसे हम आपके सामने खड़े हैं, हमने ये सब बड़ी बातें कर ली, हम आपको कह हम आपको ये भी बताना चाहते हैं कि ये हम जो हम करना चाहते हैं आपके लिए और कैसे करेंगे। जैसे हमने कहा बीस लाख रोजगार देंगे, मोदी जी ने भी कहा था पांच साल पहले पच्चीस लाख रोजगार मिलेंगे, पंद्रह लाख रुपए आपके खाते में आएंगे, बोला था ना, कुछ नहीं किया। किसी ने आपको बताया कि बीस लाख रोजगार भाई कहां से आने वाले हैं? किसी ने नहीं बताया। हम बता रहे हैं, हम कह रहे हैं अगर हमारी सरकार आएगी बीस लाख रोजगार कहां से आएंगे। बारह लाख खाली पद सरकार में पड़े हुए हैं। तमाम नौजवानों में ने प्रतीक्षाएं दी हैं और तमाम नौजवान बेरोजगार हैं। सबसे पहले हम वो बारह लाख रोजगार जो खाली पद पड़े हुए हैं उनको भर के देंगे।
आठ लाख रोजगार जो है और वो हम बनवाएंगे। कैसे? जैसे जहां जहां आपका हुनर है, जैसे मुरादाबाद में पीतल का हुनर है, कानपुर में लेदर का हुनर है, कहीं और कोई और हुनर है, पहले से है, उसको हम मजबूत बनाएंगे। वहाँ की सड़कें, सुविधाएं, ताकि वहाँ से जो बनता है आसानी से दूसरी जगहों में पहुंच पाए। वहाँ पे आपकी जितनी भी सुविधाएं आपको चाहिए
वो मिलेंगी। वहाँ के नौजवानों को अगर छोटा रोजगार अपना शुरू करना है, छोटा बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, छोटी सी दुकान शुरू करना चाहते हैं या मैन्युफैक्चरिंग की यूनिट, उनको हम पांच लाख रुपए एक प्रतिशत ब्याज पे देंगे, एक प्रतिशत ब्याज पे, क्योंकि साधन होना चाहिए अगर बिजनेस शुरू करना है। इसी तरह से जब हम महिलाओं की बात करते हैं तो हम कह रहे हैं जितनी भी सरकारी रोजगार है उसमें से चालीस प्रतिशत महिलाओं को मिलेंगे पहले के आरक्षण के तहत।
फिर हम कह रहे हैं कि आपकी सेहत के लिए जहां जहां ब्लॉक के अस्पताल है वहां पे एक कमरा होगा जहां पे एक महिला डॉक्टर होनी चाहिए आपके लिए, ताकि जब आपकी सेहत की कोई समस्या हो तो आपको एक महिला मिले जो आपकी मदद कर पाए। आपकी शिक्षा के लिए हम चाहते हैं हर जिला जिले में महिलाओं की शिक्षा के संस्थान बने केंद्रीय विद्यालय की तरह। सुरक्षा के लिए पच्चीस प्रतिशत पुलिस में जो भर्तियां हैं वो महिला होंगी, और आपको महिला पुलिस स्टेशन में भी मिलेगी अगर आप पर अत्याचार हो। अच्छा, जहां जहां मैं गई हूँ और मैंने देखा कि महिलाओं पर अत्याचार हो रहा है, वहां पे एफ I R दर्ज नहीं हो रहा।
वहां पे पुलिस और प्रशासन अपराधी की मदद कर रही है और महिला पे उल्टा और भी आरोप डाल रही है कि इसकी गलती थी, इसने ऐसा किया वैसा किया।